हेलो फ्रेंट्स मैं कामनी आप सभी का स्वागत करती हूँ कामनी ओफीसियल में तो गुड मॉर्णिंग और अभी बज़ने हैं सुबब के पांच और मैं आज पुनी पांच में ही नींद खुल गया मेरा तो उठ गई और बाहर से मैं घूम करके भी आ गई क्योंकि इसलिए अगर आप उठते हैं तुरंत पढ़ने के लिए बैठ जाते हैं तो बहुत नींद आने लगती है और मुझे था श्टड़ी करना तो मैं सुची अभी एक डेर घंटा में श्टड़ी कर लेती हूँ तो इसके लिए मैं रोज पांच बज़े उठ जाती हूँ तो अभी आप यह देखिए पांच बज़े का मौसम पूरा अंधहरा रहता है पांच बज़े बाहर में तो पांच बज़े सुबह हो जाती थी लेकिन अभी अंधहरा ही लगती रहता है तो मैं आ गई हूँ फ्रेश हो करके और सुची अभी श्टरी करती क्योंकि मेरी नींद भाग और बैड mentor के क्टी करोंगी योगे निट आने वाली नहीं है कि मैं उठने के बाहर चली जाती है और बेड़ करके मैं अभी स्टरी करूँगी पढ़ाई करूँगी क्योंकि मेरा एक्जाम आने वाला है और अच्छे से त्यारी करती हूँ इसके बाद इसक् Care nữa शूं भी है अभी आ गए हैं हम कीचेन और मेरा गला इतना दर्द ज्यादा करने लगा क्योंकि ठंड बढ़ गई है तो इसमें सरती सब तो आती रती है जैसी मौसम चेंज होता है कि हमें कोल्ड होना शुरू हो जाता है तो गला इतना ज्यादा दर्द करने लगा इस वज़ा से मेरा पू क्योंकि मेरा पुगला इतना ज्यादा दर्द कर रहा है कि लगने फीवर जैसे आने वाला है कि हम जाने स्कूल रेड़ हो क्या आ गए है मेरे साथ है अनकीत भी आगए हम स्कूल पमच गए हैं अपने स्कूल इनको आप जानते ही है यह हमारे चनल जी असार्टार सोस्वर यह सबसे पहले आते हैं स्कूल उसके बाद हम लोग आते हैं आदपापा नहीं थी तो हमिलाने के लिए ही गये थे तो पहुंचते ही सबसे पहले मैं दिखा देती हूं भगमान जी को अगरवती पूजा कर लेते हैं थ्वासा मासरोसती जी का और लक्ष्मी जी भी है यहां तो उन सब का पूजा कर लेते हैं फिर मिलते हैं तो अब हम पूजा कर लिये हैं और यहां देखिए गनीश जी और माता लक्ष्मी जी है और यहां मासरोसती जी है जो कि इसको विद्या की देवी मासरोसती जी तो बच्चे सब का अभी एसेमली हो रहा है प्रेयर्स हो रहा कि विए ज़ी तूटल अभी नौ टीचर में हमारे स्कूल में दीरे दीर किसी साल ओपनिंग हुआ है तो अभी ना एंटीचर है स्कूल में अभी हो गया है इसके निट चले जाते हैं उसके बाद मैं भी घर निकलोंगी तो दस पर पंद्रा मिनिट में मैं घर चली जाओंगी वैसे भी ठंड पे दूप में बैठने में बहुत ही अच्छा लगता है और तो सर बहुत भारी भारी सा लग रहा है दूप में ही बैटने में अच्छा लग रहा है दूप में बैठे हैं तो अच्छा थुआ सफील हो रहा है तो अब थोरी दिर में हम लोग घर जाएंगे और आज तो सटरडे था इसलिए जल्दी चुटी होगे सब्सक्राइब जाएगा अब हम लोग जाड़े हैं घर और इसको देखिए ए तुम सो गया तो पांच मिनट लगे घर जाने में तुमको घर जाते ही देखना नीन तुम्हारा भाग जाएगा आज को पता है तुम घर जागा सोता ही नहीं है आज तो जल्दी छुटी हो गया तुमको कैसा लग रहा है अंकीत इसको लगता है यहां से पांच मिनट में हम लोग पहुंच जाएंगे अपने घर अब भूप बाहर में इतना ज्यादा आ गया है पहुंच गई मैं अभी घर और अ हमारे बंकी भीया जी जो की नास्ता भी ने किया है भूख लगा है इसलिए बहुत बंगाना सुन रहे हैं तब मैं जल्दी से अपना ड्रेस करती हूं फ्रेस हो जाती उसके बार जलती हूं खाना खाने के लिए हो गई रात और हम लोग का डिनर भी हो गया है तो अभी मैं हम यहां आई हूं अपने लिए हल्दी दूद लेकर के तो यह दिखिए पीला-पीला दूद है क्योंकि सर्दी हो गया है तो हल्दी दूद हम पिएंगे जल्दी से ठीक हो जाएगा और हमारी मच्छर देखे बार में कितना ज़्दा मच्छर इदर इदर कर रहा है तो अभ जब दूद पी लेते हैं, उसके बाद फाद रेश्टरी करेंगे, फिर हमें जब नीद आएगी, फिर हम सो जाएगे, क्योंकि कल है संडे, तो आज जल्दी नाई भी सोएगे, तो लेट से भी उठेंगे चलेगा, क्योंकि स्कूल कल है ने, कल स्कूल में छुट्टी है, तो क संडे का भी ब्लोग आएगा, यह ब्लोग कैसे लगा, बताईएगा, और इस ब्लोग को यह पर इंड करते हैं, मिलेंगे आप से कलिक नेक्स्ट ब्लोग में, तो आप सभी को गुड नाइट,